हेलो एवरीवन, आज है 22 जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Subex लिमिटेड के बारे में। देखिए, Subex लिमिटेड का जो शेयर है ना, वो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में अभी हाल फिलहाल में देखने को मिल रहा है। एक बड़ी रफ्तार हमने पिछले कुछ दिनों में देखी, अट्ठाईस रुपये से पैंतीस रुपये तक चला गया। ये बड़ी रफ्तार थी ये और उसकी वजह भी थी, लेकिन उसके बाद अगर आप देखो तो वही हुआ है जो पहले हो चुका है। बातचीत करेंगे कि कंपनी में चल क्या रहा है, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म का यहाँ पर क्या आउटलुक हो सकता है। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो बत्तीस रुपये का शेयर है Subex लिमिटेड का और आप देखें कि पहले अट्ठाईस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, बड़ी रफ्तार बनी जैसे ही खबर आई थी कि Subex ने टाई अप किया है गूगल क्लाउड के साथ और स्टॉक में तेज़ी आ गई। यहाँ पर यह है कि भैया Subex hyper sense fraud management now available on Google Cloud, और इस खबर के चलते एक झटके में ना रॉकेट बन गया ये। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो लगातार डिक्लाइन चल रहा है और ये पहली बार नहीं हुआ है कि कोई खबर आई हो और शेयर ने बड़ी तेज़ी दिखा दी हो। इससे पहले भी अगर हम देखें तो जब खबर आई थी ये वाली कि जियो प्लेटफॉर्म के साथ इन्होंने पार्टनर किया है फाइव जी प्रोडक्ट जो फाइव जी प्रोडक्ट लाइनअप है उसको रिगार्डिंग, और ये खबर थी भैया कब की, 3 अगस्त 2022, मतलब अगस्त 2022 की ये खबर थी। और तब अगर आप देखोगे तो Subex का वो जो शेयर ट्रेड कर रहा था 26-25 पे, उसने बड़ी रफ्तार दिखाई थी और 43-44 तक चला गया इसी खबर के चलते। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, एक शार्प डिक्लाइन आया। तो पहली चीज़ तो मैं ये क्लियर करना चाहूँगा कि Subex में जब भी कोई पॉजिटिव खबर आती है, जब भी कोई पॉजिटिव खबर आती है, उस खबर के आधार पर खरीदारी मत कर लेना, क्योंकि खबर आपको बाद में पता चलेगी, तेज़ी उससे पहले आ जाएगी और आप ना हमेशा हाई लेवल पे एंट्री करके बैठ जाओगे और जब गिरावट आएगी आप बेच नहीं पाओगे उसको। खरीदारी के मौके यहाँ पर तब बनते हैं जब रिस्क कम हो, रिवॉर्ड ज़्यादा हो, ना कि तब जब ऑलरेडी बड़ी तेज़ी आ चुकी हो जहाँ से रिस्क ज़्यादा है रिवॉर्ड कम है। वे वो यहाँ पे नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे पहले भी कई बार Subex में इस तरीके के ट्रेंड्स देखने को मिले हैं कि खबर ने एक बड़ी तेज़, मतलब बड़ी तेज़ी दिखाई, फिर करेक्शन बना, फिर अटेम्प्ट कर रहा था तेज़ी दिखाने का, वापस गिरा, फिर कुछ खबर आई तेज़ी आ गई, तो ये बना है। यहाँ पर ऐसे ट्रेंड्स यहाँ पर देखने को मिले हैं और उसके बाद उस तरीके की गिरावट भी देखने को मिल रही है। तो न्यूज़ के आधार पर खरीदारी कर लेना अगेन वो बिल्कुल भी सही चीज़ नहीं है। हमेशा देखो कि फंडामेंटल्स कैसे हैं, क्योंकि Subex के लिए लास्ट क्वार्टर जो रहा था भैया वो बहुत ख़राब रहा था, आपको बता दें। Subex का अगर आप रेवेन्यू देख रहे हो तो लगातार डिक्लाइन हो रहा है, वो भी तब जब पिछले साल की खबर थी कि भैया जियो प्लेटफॉर्म के साथ इन्होंने ये करा है, लेकिन फिर भी रेवेन्यू में कोई वो जंप हमें देखने को नहीं मिल रहा, वो रेवेन्यू में वो चीज़ नहीं देखने को मिल रही है। अब देखो लगातार 83 करोड़ से 74 फिर 73, फिर लास्ट क्वार्टर बहुत ख़राब था, 47 करोड़ का इनका रेवेन्यू था। और सबसे बुरी चीज़ यहाँ पर ये रही कि प्रॉफिट्स, पहले एटलीस्ट कंपनी के बैलेंस शीट पर कह लो कि पाँच करोड़ का, दो करोड़ का प्रॉफिट दिख रहा था क्वार्टरली, लेकिन लास्ट क्वार्टर में 47 करोड़ का लॉस कर गया। जितना रेवेन्यू उतना उतना नुकसान इसने किया है। इससे पहले भी लॉसेस थे, देखो तकरीबन साढ़े चार पाँच करोड़ के लॉसेस थे, लेकिन इतना बड़ा नहीं था। तो अभी जून क्वार्टर का जो इनके नंबर्स आएंगे वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे कि वो रिजल्ट, वो नंबर्स कैसे आते हैं। अगर याद रखिए अच्छे आएंगे तो सही चीज़ होगी, लेकिन अगर मान लीजिए कि ख़राब नंबर्स आते हैं जो कि एक्सपेक्टेड हैं कि भैया थोड़े से ख़राब हो सकते हैं, तो ये जो तेज़ी आप देख रहे हो ना, ये जो न्यूज़ का इम्पैक्ट आप देख रहे हो ना, वो न्यूज़ का इम्पैक्ट एक्चुअली में नंबर्स में नहीं दिख रहा है। जियो के साथ पार्टनर किया, नंबर्स में वो चीज़ दिख ही नहीं रही है, ठीक है। और हालांकि टाइम लग सकता है, लेकिन एटलीस्ट ये है कि फंडामेंटल्स भी देखने ज़रूरी है। कोई खबर आ गई और उसको ध्यान में रख के अगर आप खरीदारी करने लग जाओगे तो याद रखिए वो खबर की जो तेज़ी होगी वो टेम्पररी होगी, fundamentals end of the day यहाँ पर मैटर करेंगे। अगर बात करी जाए यहाँ पर वॉल्यूम्स की तो 40 लाख के आसपास के शेयर ट्रेड होते हमें नजर आ रहे हैं, बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। इतना ही नहीं, according to money control user hundred percent लोग कह रहे हैं कि खरीदारी करो। देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपनी ख़राब है, ठीक है, कंपनी अच्छा कर सकती है, नो डाउट अच्छा कर सकती है, लेकिन हमेशा ये देखो कि रिस्क कहाँ पर है, रिवॉर्ड कहाँ पर है। रिस्क टू रिवॉर्ड का रेशियो भी आपको यहाँ पर देखना चाहिए। बड़ी तेज़ी पकड़ी थी इससे पहले, लगातार डिक्लाइन आया, अटेम्प्ट जब भी किया गिरावट आई, अटेम्प्ट जब भी किया गिरावट आई। तो पहले वो देखो कि रिस्क कहाँ पर है, रिवॉर्ड कहाँ पर है। बत्तीस पैंतीस का लेवल रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है। लेकिन अगर आप खरीदारी करते हो पच्चीस रुपये के लेवल पर, तेईस रुपये के लेवल पर, तो वहाँ पर एक अच्छे मौके बन सकते हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपनी ख़राब है, लेकिन किस लेवल पे आप एंट्री कर रहे हो वो ज़रूरी है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर नंबर्स पे भी अपडेट होना ज़रूरी है कि अगर लगातार दो तीन क्वार्टर में नंबर ख़राब आएंगे, अगर मान लो कि जून के नंबर्स अच्छे नहीं आते हैं तो और फर्दर डिक्लाइन आपको देखने को मिल सकते हैं। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर नंबर पर भी अभी ध्यान देना ज़रूरी है। और दूसरी बड़ी बात, इनसाइडर ट्रांजेक्शन समरी अगर आप देखोगे तो खरीदारी बिकवाली दोनों के ट्रांजेक्शन देखने को मिल रहा है, एक ने खरीदा एक ने बेचा। जैसे कि Subex एम्प्लॉय वेलफेयर और ईसॉप बेनिफिट ने तकरीबन साढ़े तीन करोड़ सॉरी साढ़े तीन लाख शेयर बेच दिए, ठीक है। तो सामने भैया कंपनी के जो पर्सन है उन्होंने वो खरीद लिए। तो ये देखने को मिल रहा है यहाँ पर, ठीक है, कि एक तरफ बिकवाली हो रही है, एक तरफ खरीदारी भी हो रही है, जो रेशियो है वो मैनेज हो रहा है यहाँ पर। कंपनी के रेवेन्यू देखो तो लगातार डिक्लाइन देखने को मिल रहा है पिछले तीन सालों से, लगातार यहाँ पर डिक्लाइन है पिछले दो साल सॉरी, तो डिक्लाइन है यहाँ पर। प्रॉफिट वाइज अगर आप देखोगे तो यहाँ पर लास्ट फाइनेंशियल ईयर में तो 51 करोड़ का लॉस कर गई कंपनी, ठीक है, तो दिक्कत है कंपनी में। जहाँ तक Subex को लेकर अगर हम बात करने जाए तो कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की बात नहीं कर रहा है। शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम देखें तो प्रमोटर यहाँ पर कोई है ही नहीं एज सच, म्यूचुअल फंड कुछ भी नहीं है, डोमेस्टिक के पास है 0.01% की होल्डिंग है, लेकिन ये मार्च का डेटा है, अभी सितंबर अभी जून का आया नहीं है, जैसे आएगा उसके बारे में बात करेंगे। और जहाँ तक बात करें एफ आई एस की तो 0.99% की होल्डिंग एफ आई एस लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर की मिलाकर बनती है 99% की होल्डिंग, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 46% की होल्डिंग लेकर यहाँ पर बैठे हुए हैं। देखिए ओवरऑल Subex को लेकर मैं इतना ही कहूँगा कि जो तेज़ी आई है इस गूगल वाली खबर के चलते, और उसके बाद आप देख सकते हो कि करेक्शन भी अभी देखने को मिल रहा है, और मुझे लगता है कि ये वापस वहीं पर जा रहा है जहाँ से ये शुरू हुआ था, जो कि अट्ठाईस रुपये का लेवल है। तो एटलीस्ट मुझे लगता है कि ये लेवल मुझे उतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं लगता है कि रिस्क लिया जा सके यहाँ पर। और जिस तरीके का इसका चार्ट पैटर्न रहा है कि भैया खबर के चलते बड़ी रफ्तार दिखाता ज़रूर है, बाद में वही होता है जो हम देख रहे हैं यहाँ पर। पहली चीज़ तो मैं ये कहूँगा कि जब तक इनके जून क्वार्टर के नंबर नहीं आ जाते तब तक कोई भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर बैठो तमाशा देखो, यहाँ पर सिंपल सी एडवाइस है मेरी। और अगर आपको रिस्क लेना है तो भैया जो लेवल मैं कह रहा हूँ कि भैया अगर जहाँ से रिस्क कम है रिवॉर्ड ज़्यादा है, वो लेवल मुझे अभी के लिए लग रहा है पच्चीस से सत्ताईस रुपये का लेवल, ठीक है। और अगर वहाँ पर जाता है तो थोड़ा बहुत सोचा जा, जा सकता है। तो अभी के लिए Subex मैं वेट एंड वॉच की ही बात करूँगा और इनके जून क्वार्टर के नंबर का इंतज़ार करूँगा। और जो हिस्ट्री रही है कि भैया खबर के चलते तेज़ी आ गई, उसके बाद फ़ौरन गिरावट भी देखने को मिल जाती है, जो हम कई बार देख चुके हैं यहाँ पर। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Subex लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.